दोस्तों, बात करेंगे पाचन तंत्र के बहुत सारे विकारों को दूर करके भूख बढ़ाने वाली आयुर्वेदिक टेबलेट चरक फार्मास्यूटिकल की autozyme tablet के बारे में। autozyme tablet के साथ में इसी कंपनी की autozyme Syrup भी मार्केट में आती है। आज के इस वीडियो में हम इस autozyme tablet के बारे में चर्चा करेंगे। इस वीडियो में हम इस टेबलेट के मुख्य फायदों के बारे में चर्चा करेंगे। इसके अलावा आपको इसकी कितनी टेबलेट लेनी चाहिए, इसको बनाने में कौन कौन सी जड़ी बूटियों का प्रयोग हुआ है आदि सब बातों के बारे में चर्चा करेंगे। autozyme tablet को बनाने के लिए charak pharma ने इसको केमिकल फ्री बनाया है। autozyme tablet के मुख्य लाभ के बारे में बात करें तो ये टेबलेट मुख्य रूप से पाचन तंत्र की सारी की सारी समस्याओं को दूर करके भूख बढ़ाने में मदद करती है। autozyme tablet पेट की परेशानी, सूजन का होना, कब्ज या कॉन्स्टिपेशन होना, पेट में गैस बनना, अफारे की समस्या, पेट का फूलना, लगातार पेट में हल्का हल्का दर्द होना, गैस और acidity की समस्या होना, सीने में जलन होना, मतली, नोजिया या उल्टी जैसा फील होना, खाने के बाद में घबराहट होकर उल्टी होना, इन सारी की सारी समस्याओं को प्रभावी तरीके से ठीक करती है। ये टेबलेट खाने को प्रभावी तरीके से पचाने में मदद करती है। autozyme tablet गैस्ट्रिक, लीवर और पेनक्रियाज या अग्नाशय के जो डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं उनके सिक्रेशन को बढ़ाने में मदद करती है। ये टेबलेट इन एंजाइमों को स्रावित करवाकर खाने को अच्छी तरीके से पचाने और इसको अवशोषित करवाने में मदद करती है। ये टेबलेट मल त्याग को भी नियंत्रित करती है। इस टेबलेट के प्रयोग से कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन स्मूथली हो जाता है। इस टेबलेट के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें हमें पीपली मूल, हरितकी, सौंठ, करंज, विल्ब और चित्रक की मूल मिलते हैं, जो कि आयुर्वेदिक हर्ब होते हैं और ये पाचन और दीपन करने वाली आयुर्वेदिक औषधियाँ होती है। autozyme tablet की एक से दो टेबलेट गुनगुने पानी के साथ में दिन में दो बार तक ले सकते हैं, अन्यथा आप अपने डॉक्टर से भी पूछकर इसकी डोज ले सकते हैं। autozyme tablet एक आयुर्वेदिक गैस्ट्रोप्रोटेक्टिव गुण वाली दवा होती है। इसको मेल और फीमेल दोनों ही ले सकते हैं। इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। इस टेबलेट का प्रयोग करते समय आपको स्पाइसी और मिर्च मसालेदार चीज़ों से बचकर रहना चाहिए। तो दोस्तों, ये सब जानकारी थी चरक फार्मास्यूटिकल की autozyme tablet के बारे में। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप देख रहे थे theayushgyan यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दे इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।